नमस्कार दोस्तों 2021 में एग्जाम देने वाले सभी स्टूडेंट्स को बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर का बेसब्री से इंतजार था। हम सब जानने को उत्सुक थे कि इस साल एग्जामिनेशन में कितने Objective Questions आएंगे एंड पैटर्न कैसा रहेगा। मैं आपको बता दूं कि Bihar Board ने अपना Official Model Paper जारी कर दिया है और फ्रेंड्स इस साल आपके एग्जामिनेशन में टोटल 100 Objective Questions पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको केवल 50 प्रश्नों का ही उत्तर देना है। तो सभी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं इस मॉडल सेट के, और मैं आज आपको हिस्ट्री का 2021 Official Model Set कराने वाला हूं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सभी क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। जो लोग अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए, प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट जुड़ सकें। प्लीज़ एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए। Good morning all of you, सभी को गुड मॉर्निंग। इसी तरह से आप लोगों की लाइव क्लासेस, अब आप लोगों की लाइव क्लासेस कंटिन्यू चलाई जाएगी। प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दिए, सभी लोग आ जाएंगे। शुरू करते हैं हम लोग आज के अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? मैंने ऑलरेडी ये सभी क्वेश्चंस आपको करा रखे हैं। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस को देखा होगा तो मैंने ऑलरेडी ये सभी क्वेश्चंस करा दिए हैं। 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की? फटाफट से आप लोग कमेंट कीजिए, क्योंकि ये मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, केवल मैं आपको आंसर बताने वाला हूँ। जिनको जिनको आंसर पता है प्लीज़ कमेंट करते चलिए। फर्स्ट का सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, Rakhal Das Banerjee. Good morning everyone, good morning. Rakhal Das Banerjee friend सही आंसर है। 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी ने की थी। और ये जो मोहनजोदड़ो है आपका किस नदी के किनारे स्थित है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखोगे। मोहनजोदड़ो जो है आपका सिंधु नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन टू, देखिए चलिए सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन टू है हमारा, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? आपके पास ऑप्शंस हैं कनिंघम ने, प्लीट ने, डीसी सरकार, डीसी सरकार ने, विलियम जोन्स। तो क्या होगा सही आंसर? सेकंड का आपका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, William Jones is the right answer. याद रखोगे सभी लोग। और फ्रेंड्स इसकी स्थापना कब हुई थी एशियाटिक सोसाइटी की? तो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 15 जनवरी सन, बोलिए फटाफट से कमेंट कीजिए, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी को हुई थी। आप ही लोग को बताना है सभी क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट है सभी क्वेश्चन। तो ऐसी कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो आप लोग याद रखोगे, सभी क्वेश्चंस आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, विलियम जोन्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन थर्ड, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? फटाफट से कमेंट कीजिए। ये नहीं होगा, सतलज गलत है। Option D the right answer, Sindhu वाले बिल्कुल सही है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे स्थित है, मैंने आपको फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में बताया भी। और फ्रेंड्स मैंने ये सभी क्वेश्चंस ऑलरेडी करा रखे हैं, तो आप लोगों को कहीं पे दिक्कत नहीं आनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन क्लियर सभी को दिख रहा होगा। लोथल कहाँ स्थित है? चलिए लोथल कहाँ स्थित है? तो फोर का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा गुजरात में। गुजरात के अहमदाबाद जिले में लोथल स्थित है। काफी लोग याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किस नदी के किनारे है? तो भोगवा नदी। मैंने ऑलरेडी फ्रेंड्स सभी क्वेश्चंस करा रखे हैं, आप, आप तो खुद अटेम्प्ट कर चुके होंगे ये सभी क्वेश्चंस, केवल मैं एक बार आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए ये सभी क्वेश्चंस रिवाइज करा रहा हूँ। उत्खननकर्ता थे रंगनाथ साव, रंगनाथ राव सॉरी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन फाइव, चलिए फटाफट से देखिए। भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? ऑप्शन है आपके सामने Lord Curzon, Alexander Cunningham, Dayaram Sahni, Lord Dalhousie. तो फाइव का आपका सही आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा अलेक्जेंडर कनिंघम। बिल्कुल sir Alexander Cunningham is the right answer. भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, याद रखोगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन सिक्स। चलिए क्वेश्चन सिक्स है हमारा, फटाफट से आप लोगों को मिल रहा होगा देखने को क्वेश्चन। हाँ फटाफट से कमेंट करते चलिए सभी लोग, ताकि आपको पता चल सके आपकी तैयारी कैसी है। कनिष्क का राज्यारोहण कब हुआ था? तो सिक्स का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा अठहत्तर ईसा पूर्व। मैंने आपको बताया भी था, ये सभी क्वेश्चंस कराए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन सेवन, अर्थशास्त्र किसने लिखा था? अर्थशास्त्र किसने लिखा था? तो आप कहिए अर्थशास्त्र कौटिल्य ने लिखा था, चाणक्य के द्वारा रचित है, तो आप कुछ भी कहिए। तो इसमें ऑप्शन से आपका कौटिल्य, ऑप्शन ए वाले बिल्कुल सही हैं, Kautilya is the right answer. Arthashastra किसने लिखा था? कौटिल्य ने या चाणक्य ने, इन्हीं का नाम था। और किस भाषा में लिखा गया? तो संस्कृत में, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब भी याद रखिएगा, कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आप लोग याद रखिए। कौटिल्य कौन थे? कौटिल्य कौन थे? फ्रेंड्स मैं आपको मतलब जानकारी के लिए बता दूं, कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे, याद रखा कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन एट, गुप्तों के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया? एट का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा फाहियान। चीनी यात्री फाहियान आया था, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। चलिए सभी लोग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए, ये मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूं, केवल मैं आप लोगों की प्रैक्टिस करा रहा हूं। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? क्वेश्चन नाइन है हमारा। सही आंसर आपका हो जाएगा नाइन का सही answer option A Sanskrit. Option A Sanskrit is the right answer. Mahabharata की रचना संस्कृत भाषा में हुई है। और आप लोग ये भी याद रखिएगा इसके रचयिता कौन है महाभारत के? वेद व्यास द्वारा किया गया है। और महाभारत का युद्ध 18 दिनों तक चला था। ये सब इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपके एग्जामिनेशन में।
नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, धम्म की शुरुआत किसने की? धम्म की शुरुआत किसने की थी? बिल्कुल option B the right answer, B वाले बिल्कुल सही है, धम्म की शुरुआत अशोक ने की थी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन इलेवन, चलिए फटाफट, महावीर के महावीर का बचपन का नाम क्या था? महावीर का बचपन का नाम क्या था? तो इलेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा Vardhaman. Vardhaman is the right answer. फटाफट से सभी लोग कमेंट करते चलेंगे, जिनका जितना सही हो रहा लास्ट में बताएंगे हंड्रेड क्वेश्चन में आपका कितना सही हुआ। क्वेश्चन ट्वेल्व है हमारा, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? ट्वेल्व है हमारा, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? जी, इस महासभा के अध्यक्ष कौन थे? स्थूलभद्र। जैन संगति के महासभा के अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। तो इसकी जो हुई थी जैन संगति कहाँ हुई थी, आप लोगों को यही बताना है। ट्वेल्व का सही आंसर ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्रा में हुआ था। Pataliputra is the right answer. प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन थर्टीन, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित हैं? श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित हैं? तो चलिए थर्टीन का सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा जैन धर्म। जैन धर्म याद रखोगे सभी लोग, ये सब ऑलरेडी क्वेश्चंस कराए गए हैं, सब कराया गया क्वेश्चन ही है मॉडल पेपर में, आप लोग देख सकते हैं। आपकी तैयारी अच्छी हो चुकी है हिस्ट्री में, क्योंकि मैंने कराया तो मुझे पता है कितने ज़्यादा क्वेश्चन जो है आपके रिपीटेड आए हैं। फोर्टीन है, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो फोर्टीन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा बौद्ध धर्म। चलिए बताइए आप लोग, स्तूप किस धर्म से संबंधित है जी? याद रखिएगा option C the right answer बौद्ध धर्म, मैंने कंफ्यूज करने के लिए बोला था आपको। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन फिफ्टीन, चलिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, हम लोग केवल इस वीडियो में हंड्रेड क्वेश्चंस को देखेंगे, पूरे मॉडल पेपर के सभी क्वेश्चंस को देखेंगे, सभी लोग अटेम्प्ट कीजिए। सूत पिटक किस धर्म से संबंधित है? सूत पिटक किस धर्म से संबंधित है? फिफ्टीन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा बौद्ध धर्म से। ये बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है। सूत पिटक क्या है? तो बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है, याद रखोगे सभी लोग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन सिक्सटीन, चलिए बाबरनामा क्या है? बाबरनामा क्या है दोस्तों, फटाफट से कमेंट करते चलिए। आज मैं आप लोगों की वीडियो जो शूट कर रहा हूँ मोबाइल से, मोबाइल से मैं आप लोगों को लाइव क्लासेस ले रहा हूँ। तो चलिए सिक्सटीन का सही आंसर बताइए। ऑप्शन सी आत्मकथा। बाबरनामा क्या है? तो आत्मकथा इज़ द राइट आंसर, बिल्कुल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया? एक मिनट, ऑप्शंस आपको क्लियर नजर आएंगे।
क्लियर है? चलिए, कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया? सेवनटीन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ऑलरेडी कराया गया है, आप लोग फटाफट से आंसर भी दे रहे हो, बहुत अच्छी तैयारी है साथियों आप लोग की, बहुत अच्छी तैयारी। और ऐसा नहीं है कि आप लोगों के एग्जामिनेशन में यही सब क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट पूछ दे, हो सकता है क्वेश्चन चेंज भी हो, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो होंगे इसमें से मैच करेंगे, बट ऐसा नहीं आप लोग पूरा इसी पे डिपेंड मत रहिएगा। जिस तरह से आप लोग तैयारी कर रहे हो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। चलिए बिल्कुल सही है, एटीन का सही आंसर आप लोगों ने दे दिया है। एटीन का सही आंसर ऑप्शन डी है, जिमियो से। जजिया किससे लिया जाता था? जिमियो से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नाइनटीन, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो नाइनटीन का सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट है, अंतिम भाग दक्षिण में बिताए थे। नेक्स्ट है ट्वेंटी नंबर, दीने इलाही संबंधित है। सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, अकबर से। चलिए सभी लोग मिलाते चलिए। ट्वेंटी वन है हमारा, अकबर के काल में राजस्व व्यवस्था किसके नियंत्रण में थी? तो टोडरमल के बारे में सभी लोग सुने होंगे, राजा टोडरमल, बिल्कुल सही है, option D the right answer. Next है हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी टू, उसमें दिक्कत नहीं रहता है, पीसी में दिक्कत नहीं रहता है, यहाँ पर मोबाइल से। हाँ ट्वेंटी टू है हमारा, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ? तो ट्वेंटी टू का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, याद रखिएगा पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। कब? तो पांच नवंबर को, पांच नवंबर को, याद रखोगे सभी लोग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, कृष्णदेव राय किस वंश का राजा था? तो सभी को पता है कृष्णदेव राय तुलव वंश के राजा थे, तुलुव वंश के। तो काफी ज्यादा मतलब इजी क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, आप चाहोगे तो हंड्रेड में हंड्रेड बना सकते हैं, बट आपको बनाने कितने हैं, केवल पचास क्वेश्चन ही बनाने हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है, और जो लोग वीडियो को बाद में देख रहे हैं, बाद में देखेंगे, प्लीज आप लोग वीडियो को फास्ट मोड में करके देख लीजिएगा। निकोलो कोंटी किस शासक के कार्यकाल में आया था? क्योंकि अब सभी जितने भी वीडियोस कराऊंगा सभी इतने ही आराम से कराते चलूंगा। निकोलो कोंटी किस शासक के, किस शासक के कार्यकाल में आया था? चलिए सही दीजिए आंसर। निकोलो कोंटी कहाँ का निवासी था? इटली का निवासी था और राजा देवराय के दरबार में आया था, यानी ऑप्शन, ऑप्शन बी नहीं, द्वितीय नहीं, ऑप्शन ए राजा देवराय, देवराय प्रथम के दरबार में आया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चलिए, किस राज्य को हम्पी के नाम से भी जाना जाता था? किस राज्य को हम्पी के नाम से भी जाना जाता था? तो विजयनगर, विजयनगर इधर राइट आंसर। बहुत अच्छी तैयारी, बहुत अच्छी तैयारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो Hampi is the right answer.
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी? ट्वेंटी सेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन ही हो जाएगा बारह सौ छह ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर, चलिए फटाफट, when was Delhi Sultanate founded? तो इंग्लिश नहीं, केवल हिंदी में ही मैं करा रहा हूँ। ट्वेंटी एट है हमारा, तलवंडी किसका जन्म स्थान है? सभी को पता है गुरु नानक का। Option B is the right answer, Guru Nanak. पंद्रह अप्रैल चौदह सौ चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने शुरू किया? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने शुरू किया? तो ट्वेंटी नाइन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा रामानंद। चलिए सभी लोग एक त, मतलब एक बार क्या कीजिए, जैसे आपके मॉडल पेपर जब जारी किया गया सौ क्वेश्चंस है तो उसमें से मैं आपको अगर एक बार रिवाइज करा देता हूं तो आपके सभी क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे एंड आंसर भी आपको खोजना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आंसर तो दिया नहीं है तो आप लोग कंफ्यूज रहोगे। थर्टी का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा यूनान। बिल्कुल, मेगास्थनीज किस देश का रहने वाला था जी? यूनान is the right answer. Next है हमारा question number thirty one, Afanasy Nikitin कौन था? अफनासी निकितन कौन था? एक रशियन था, तो क्या था? व्यापारी था। व्यापारी the right answer option D. बिल्कुल सभी का आंसर सही है, आप लोग मिलाते चलो सभी लोग। थर्टी टू है हमारा, इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो थर्टी टू का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा मोरक्को। मैंने डाउनलोड किया था मोबाइल में ही, तो सोचे कि मोबाइल से ही आज कर दे रहे हैं आप लोगों का क्लास। चलिए थर्टी थ्री है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? थर्टी थ्री का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा पंद्रह सौ दस ईस्वी में पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया था। और एक क्वेश्चन एक बार और पूछा गया है, देखिएगा। थर्टी फोर है हमारा, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो याद रखिएगा ऑप्शन है सोलह सौ ईस्वी। देखिए सभी क्वेश्चन जो है आपके याद ही हैं। अब देखिए थर्टी फाइव कहता है कि उलगला उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था? तो पता ही है बिरसा मुंडा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन थर्टी सिक्स, ढक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ? हाँ फ्रेंड्स, इसके बारे में आप लोग को शायद पता ना हो क्योंकि ये नया क्वेश्चन है, मैंने इस क्वेश्चन को कराया भी नहीं है। जो दक्कन का विद्रोह था महाराष्ट्र के पूना, अहमदाबाद, सतारा, ये सब जो एरिया थे और सोलापुर आदि के मुख्य रूप से मुख्य रूप से फैला हुआ था। और यह जो विरोध हुआ था दक्कन दंगा क्यों हुआ था? दक्कन दंगा के बारे में पता है आप लोगों को? यह विरोध साहूकारों के विरुद्ध में किया गया था, तो याद रखिएगा। और पारित कब किया गया था? ये पारित किया गया था आपका अठारह सौ छिहत्तर में पारित किया गया था, तो याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट है हमारा question, question number thirty seven, Cornwallis code बना, कॉर्नवालिस कोड कब बना? तो थर्टी सेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा सत्रह सौ तिरानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी एट, चलिए सभी को क्वेश्चन नजर आ रही होगी, अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया? तो थर्टी एट का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा कॉर्नवालिस ने ही अस्थायी बंदोबस्त भी लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी नाइन, क्योंकि देखिए ज़्यादा समय मैं इसलिए दे रहा हूँ ताकि क्या हो जा रहा है, क्वेश्चन जो हो रहा है इधर उधर हिल जा रहा है, जिसके कारण मैं कर रहा हूँ। कल से अगले दिन से पीसी में ही हम लोग करेंगे, जिससे कि आप लोगों को कठिनाइयाँ नहीं होगी, अच्छे से क्वेश्चन क्लियर भी नजर आएगा। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? तो 39 का सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है हमारा 40 नंबर, चलिए बिना ऑप्शंस के आंसर दीजिए तो। पलासी का युद्ध कब हुआ? पलासी का युद्ध कब हुआ? पलासी नामक जगह पे हुआ था, कब हुआ था? तो याद रखिएगा 30 जून, 30 जून सत्रह सौ सत्तावन को पलासी का युद्ध हुआ था साथियों, याद रखोगे सभी लोग, सत्रह सौ सत्तावन, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन 41, चलिए सभी लोग को दिखाई दे रहा होगा। वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा Jagdishpur is the right answer. Ara के जगदीशपुर में वीर कुंवर सिंह का जन्म हुआ था, भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में। तो एक बार और से सुन लीजिए, बिहार के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में तेरह नवंबर, चौदह नवंबर को चिल्ड्रन डे मनाते हैं, तेरह नवंबर इसलिए हमें याद था क्योंकि मैंने एक बार पढ़ा था कि तेरह नवंबर को वीर कुंवर सिंह का जन्म हुआ है। तेरह नवंबर सत्रह सौ सतहत्तर को, सत्रह सौ सतहत्तर को बिहार के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में वीर कुंवर सिंह का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है forty two number, the great rebellion नामक पुस्तक किसने लिखी है? ऑलरेडी कराया गया क्वेश्चन है, मेरे चैनल पे मैंने कराया है, मेरे स्टूडेंट को पता भी होगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो 42 का सही आंसर आपका option B Ashok Mehta. Next है 43, चलिए दो ही ऑप्शन पे काम चलाइए, नहीं तो अथी करना पड़ेगा, स्मॉल करना पड़ेगा। चलिए चलिए 43 है हमारा, लखनऊ से अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो 43 का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा बेगम हजरत महल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44, बहुत प्रॉब्लम है इसमें, 44 नंबर है क्वेश्चन में नहीं। चलिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो 44 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा Lord Canning is the right answer. Lord Canning अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था, याद रखोगे सभी लोग। और स्वतंत्र भारत के, याद रखिए, याद रखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैं ही बताता चलूं बार बार। वास्को डी गामा भारत कब आया? तो 45 का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन चौदह सौ अंठानवे, यानी ऑप्शन ए वाले बिल्कुल सही है। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छी तैयारी। नेक्स्ट है 46 नंबर, कौन सा भारतीय नगर सात द्वीपों का नगर कहा जाता है? देखिए ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में ही आपका आंसर है, तो सी और डी को देखने की आवश्यकता भी नहीं है। तो 46 का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा मुंबई। सात नगर, मायाजाल, सपनों का नगर, मुंबई। नेक्स्ट है 47, पहले जब हम लोग फिल्म देखते थे, जब हम लोग पिक्चर देखते थे तो उसमें क्या रहता था, पुराने जमाने का फिल्म में हीरो चला जाता था मुंबई, हीरो बनने, मतलब हीरो चला जाता मुंबई कहने का मतलब एक आम आदमी जाता था वहां जाकर मुंबई में हीरो बन जाता था, सपनों का नगर कहा गया। चलिए नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो 47 का सही आंसर आपका हो जाएगा option A Bombay is the right answer. ये सब क्वेश्चंस आपको पता ही है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड काफ़ी ज़्यादा इजी भी है। समझिए कि जिनकी तैयारी अच्छी हो चुकी है उनके लिए तो ईजी ही है, हम लोग के लिए ईजी है क्योंकि हम लोग तो कर ही रहे हैं। तीन कठिया पद्धति जुड़ी थी, और जो लोग कंटिन्यू वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए बहुत ईजी क्वेश्चन है। इसमें से बताइए हंड्रेड क्वेश्चन है, अभी आप फोर्टी एट तक हम मैंने किया, फोर्टी एट में आपने लगभग चालीस सही बना ही दिया होगा, कितना भी कमजोर अगर होगा तो चालीस आप लोगों ने सही कर ही दिया होगा। तो हंड्रेड जाते जाते हम लोग पचास आराम से कर सकते हैं। तो इस बार आपका फुल में फुल चांस है आर्ट्स वाले के लिए तो, और ये गोल्डन चांस है जी। साइंस वाले को तो थोड़ा प्रॉब्लम भी है, आर्ट्स वाले के लिए गोल्डन चांस है कि आप 85 प्लस आराम से स्कोर कर सकते हो। 85 plus scoring is not so hard यार, आप लोग कर सकते हैं। सो कीजिए, मेहनत कीजिए। तीन कठिया पद्धति जुड़ी थी, तो 48 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, नील की खेती से तिनकठिया जुड़ी थी। चंपारण सत्याग्रह का नाम आप लोगों ने सुना हुआ, चंपारण सत्याग्रह जो तिनकठिया से जुड़ा हुआ था, नील की खेती, तीन कट्ठा में नील की खेती का जो प्रावधान था उसी से जुड़ा था। चलिए नेक्स्ट है हमारा 49, 41 पेजेज हैं इस मॉडल सेट में। 1919 के भारत सरकार अधिनियम को कहा जाता है, 1919 के भारत सरकार के अधिनियम को कहा जाता है, तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड यहाँ जैसे मतलब इसका आपका हो जाएगा कि कौन सा 49 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए बताइए, याद रखेंगे सभी लोग, माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम, और इसका नाम रखा गया था किनके नाम पर, तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड वायसराय थे, उनके नाम पर माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम रखा गया था। 1919 के भारत सरकार अधिनियम को कहा जाता है। ये क्वेश्चन नया है, मतलब हम लोगों ने नहीं किया था। 50 है हमारा, चौरी चौरा कांड कब हुआ? सभी को पता है, option D the right answer. 1922 ईस्वी, 4 फरवरी 1922 ईस्वी को चौरी चौरा कांड हुआ था, सभी को पता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 51, स्वराज्य दल का गठन कब हुआ? बहुत अच्छी तैयारी, स्वराज्य दल का गठन कब हुआ साथियों? तो 51 का सही आंसर आपका ऑप्शन बी 1923 ईस्वी, 1 जनवरी 1923, 1 जनवरी 1923 यानी हुआ था किसका? स्वराज्य दल का गठन हुआ था। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सभी क्वेश्चंस, आप लोग याद रखिएगा। हम लोग इस वीडियो में आज हम लोग 100 क्वेश्चंस को करने वाले हैं। अब 100 पूछ ही रहा है तो 100 करेंगे ही। 52 है हमारा, गांधी जी पेशे से क्या थे? तो याद रखिएगा option D the right answer, वकील थे। और साथियों मैं आपको बता दूं, देखिए अब तो एग्जामिनेशन में आपके पूछे ही जाएंगे 100 क्वेश्चंस, लेकिन ये आपके लिए एक तरह से समझिए कि चैलेंज भी रहेगा। चैलेंज इसलिए फ़ायदा केवल उनको है जिनकी तैयारी अच्छी नहीं है और जिनको हंड्रेड क्वेश्चन से तेज बच्चे, इंटेलिजेंट स्टूडेंट को फ़ायदा नहीं है। बताइए कैसे? आप अगर यहाँ पर आप लोगों ने शुरू में देखा 138 क्वेश्चन टोटल है आपके सेट में। समय कितना है? समय है, देखिए समय है तीन घंटा पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चंस पढ़ने के लिए दिया जाता है, तो मतलब आपके पास है केवल थ्री आवर। थ्री आवर में आपको एक सौ अड़तीस क्वेश्चंस को क्या करना है, पढ़ना है। भले ही आपको जवाब देना है पचास और शॉर्ट में हो गया उतना मन, भले ही जवाब आपको देना है कम क्वेश्चंस का, बट आपको डबल टाइम्स जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसके डबल टाइम्स आपको क्या करने हैं, तो क्वेश्चंस को पढ़ना भी है और उसका आंसर भी लिखना है। तो काफ़ी ज़्यादा ये आपके लिए चैलेंजेज होने वाला है। समय आपको केवल तीन घंटे ही दिए जाएंगे और इतने ज़्यादा क्वेश्चंस रहेंगे। तो आप लोग क्या कीजिएगा, Objective Questions को फटाफट से बनाकर सब्जेक्टिव में लग जाइएगा, क्योंकि अगर आप ऑब्जेक्टिव बनाते ही रह जाओगे, सौ क्वेश्चंस को देखते रह जाइएगा, तो आपका समय खत्म हो जाएगा और कॉपी बोर्ड वाले, कॉपी जो होंगे सेंटर वाले ले लेंगे, टीचर आपके ले लेंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए मैं आपको सलाह दे रहा हूँ कि आप लोग फटाफट से ऑब्जेक्टिव को सोल्व कर लेना और उसके बाद अपना सब्जेक्टिव का सब्जेक्टिव पे लग जाइएगा। 53 है हमारा, शेर ए पंजाब के नाम से किसे ने जाना जाता था? हिंट्स दे दूं, पंजाब केसरी उन्हें ही कहा जाता है, शेर ए पंजाब को ही पंजाब केसरी कहा जाता है। कौन थे? चलिए कौन थे जी? पेज नंबर ट्वेंटी में हम लोग पहुंच चुके हैं। तो चलिए शेरे पंजाब, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय, बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी वाले बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 54, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ? तो 54 का सही आंसर चलिए बताइए, option B the right answer, Lahore. Lahore उस समय हमारे भारत में ही था ना लाहौर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 55, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। 55, द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? ये तो काफी ज्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है। द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? तो याद रखिएगा 55 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, 1945 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे? कराया हुआ है, ऑलरेडी कराया हुआ है, सी चौधरी रहमत अली। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 57, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? अभी मैंने ऊपर आपको बताया भी था कि याद रखिएगा खुद से स्वयं से, और यहाँ पर मुझे बताना भी पड़ जाएगा, तो याद रखना सभी लोग। 57 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, सी राजगोपालचारी स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन 58, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? 58 का सही आंसर आपका option B Rajendra Prasad. Next question है हमारा, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? किसे नहीं पता? नहीं पता आप लोग को, फटाफट से बताइए तो। 59 का सही आंसर ऑप्शन है सरदार पटेल। बहुत अच्छी तैयारी है, बहुत अच्छी तैयारी साथियों। 60 नंबर क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय गान किसने लिखा था? तो 60 का सही आंसर आपका ऑप्शन बी, याद रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। और राष्ट्रीय गान गाने का समय बावन सेकेंड। पहले मुझे याद है मेरे स्कूल में जब मैं स्कूल जाता था 15 अगस्त 26 जनवरी जैसे ही आता था, पूरा का पूरा दिन जन गण मन करने में समय बीत जाता था। <laughs> चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 61, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? 61 का सही आंसर आपका ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 62, मुझे जितना पढ़ाना था हिस्ट्री मैंने पढ़ा दिया है और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस केवल कराना बाकी है। तो अभी हमें, अभी हम लोग के पास है थर्टी डेज, मैं आप लोगों को फिफ्टीन डेज के अंडर में सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करा दूंगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की तैयारी कराना मेरी जिम्मेदारी है, बस आप लोग पढ़ते चलिए। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के पहले डायरेक्टर जनरल कौन थे? तो 62 का सही आंसर आपका ऑप्शन है ए कनिंघम, याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 63, हड़प्पा सभ्यता में अग्निकुंड कहाँ पाई गई है? तो चलिए 63, हड़प्पा सभ्यता में अग्निकुंड कहाँ पाई गई है? मैंने तो कालीबंगन में भी पढ़ा था और लोथल में भी पढ़ा था। तो आप लोग 63 का आंसर खोजकर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे। 63 का आंसर आप लोग खोजकर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, फिर मैं आपको बाद में कम, अगर नहीं आप लोग को पता रहे तो मैं बाद में इसका आंसर आप लोग को बता दूंगा नेक्स्ट वीडियोज में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 64, मलविकानी, मलविकाग्निमित्र, मलविकाग्निमित्र किसकी रचना है? तो 64 का सही आंसर ऑप्शन ए कालिदास की रचना है मलविकाग्निमित्र। और क्या है ये? नाटक है, होता है ना नाटक, नाटक, नाकट <laughs> नहीं जी नाटक, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ अभिलेख किस लिपि में है? प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ अभिलेख किस लिपि में है? तो option B the right answer Brahmi लिपि में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 66, चलिए क्वेश्चन 66 है, अंगुत्तर निकाय किसका धर्म ग्रंथ है? अंगुत्तर निकाय किसका धर्म ग्रंथ है? तो 66 का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बौद्ध का। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 67, धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया? चलिए फिफ्टी ट्वेंटी फाइव हम लोग आ गए हैं, पेज नंबर 25 की ओर हम लोग बढ़ चुके हैं। अब केवल हम लोग को कुछ पेज, पेजेस बचे हैं, 67 नंबर क्वेश्चन कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग बने रहिए चैनल पे, देखते रहिए वीडियो को और समझते रहिए। अब 100 क्वेश्चन Bihar Board ही दे रहा है तो एक वीडियो में 100 क्वेश्चन आपको करने ही पड़ेंगे। चलिए, धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया? सही आंसर है आपका, बिल्कुल सही है, option C the right answer. नहीं बिल्कुल option B the right answer सही है, 67 का सही है ऑप्शन बी अशोक ने। बहुत अच्छी तैयारी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 68, जीवक वैद्य किस वंश के काल में थे?
जीवक वैद्य किस वंश के काल में थे? सही आंसर सी है हर्यक वंश, जीवक वैद्य हर्यक वंश। नेक्स्ट है सिक्सटी नाइन, किस शिलालेख से हमें अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है? कलिंग युद्ध का वर्णन किस शिलालेख में है? तो तेरहवें में ना। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, मनुस्मृति में कितने तरह की विवाहों की चर्चा की गई है? कितने प्रकार के विवाहों की चर्चा की गई है? पता ही है आप सभी को, मैंने कराया भी है, आठ सही है। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन सेवेंटी वन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस धर्म को अपनाया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चले गए थे किस धर्म में? <laughs> संविधान के पिता भी थे। Option B the right answer, बौद्ध धर्म में। याद रखिएगा, फन ही फन नहीं कर रहा हूँ, बस आप लोगों को <laughs> बता रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट है सेवेंटी टू नंबर हमारा क्वेश्चन, पुराणों की संख्या कितने हैं? कमेंट बहुत अच्छे आ रहे हैं आप लोगों के, इसी तरह से आने चाहिए। Option D the right answer अठारह। पुराणों की संख्या कितनी है? तो अठारह। महाभारत का युद्ध भी अठारह दिन तक चला था, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी थ्री, अकबरनामा कितने खंडों में विभाजित है? चलिए साथियों बताइए सभी लोग, मित्रों, सेवेंटी थ्री अकबरनामा कितने भागों में विभक्त है? तीन भागों में, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन सेवेंटी फोर, आईने ए अकबरी मूलतः किस भाषा में लिखी गई है? सेवेंटी फोर का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा फारसी, अरबी फारसी, अरबी फारसी। सेवेंटी फाइव है हमारा, शेर शाह सूरी ने 1540 ईस्वी में किसे परास्त किया? किसे परास्त किया था? तो ऑप्शन सी नहीं है यहाँ पे, तो याद रखिएगा यहाँ इसका सही आंसर आपका सी होने वाला है, Humayun is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, चलिए सेवेंटी सिक्स है, अकबर को किस वर्ष बादशाह घोषित किया गया? अकबर को किस वर्ष बादशाह घोषित किया गया? तो सेवेंटी सिक्स का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन सेवेंटी सेवन, खालसा पंथी किस खालसा खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? सेवेंटी सेवन का सही answer option C Guru Gobind Singh. Next question है हमारा क्वेश्चन सेवेंटी एट, तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तालीकोटा का युद्ध, चलिए अब बहुत से युद्ध आपको सुनने को मिलेंगे। तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो ऑप्शन ए the right answer पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, छब्बीस जनवरी को पंद्रह सौ पैंसठ को। और फ्रेंड्स देखिए हुआ क्या, हंड्रेड क्वेश्चन तो पूछे जा रहे हैं, आपको लग रहे हो कि ये सब क्वेश्चंस मुझे नहीं याद है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप कब का फिफ्टी क्वेश्चंस बनाकर चले गए, आप कब का फिफ्टी क्वेश्चंस बनाकर ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में लग गए। आपके एग्जामिनेशन में यही सब क्वेश्चंस आता अगर, तो आप कब का पचास क्वेश्चन सोल्व कर कर आप सब्जेक्टिव को बनाने लगते हैं। तो इसलिए टेंशन नहीं लेना है। बहुत से हंड्रेड क्वेश्चन है तो उसमें से हंड्रेड ऑब्जेक्टिव इसलिए नहीं ने दिया है, हंड्रेड ऑब्जेक्टिव दिया है तो उसमें आपके टेन या टेन टेन या फिफ्टीन क्वेश्चन हार्ड रहेंगे ही रहेंगे। तो इसके लिए आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि आप लोग आराम से डील कर सकते हो। चलिए सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, हम लोग थोड़ा फास्ट करेंगे आप लोग।
विट्ठल मंदिर का निर्माण किस शासक के काल में प्रारंभ हुआ? तो सही आंसर आपका 79 का हो जाएगा ऑप्शन बी, देवराय द्वितीय के शासनकाल में। नेक्स्ट है हमारा लिंगायत आंदोलन की स्थापना किसने की? तो सभी को पता है बासवन्ना बासव। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 81, फ्रांसिस वर्नियर किस शासक काल किस शासक के काल में आया था? फ्रांसिस बर्नियर किस शासक के काल में आया था? तो 81 का सही आंसर आपका ऑप्शन डी, औरंगजेब के काल में। नेक्स्ट है 82 नंबर, अठारह के विद्रोह की पूर्व निर्धारित तिथि क्या थी? अठारह के विद्रोह की पूर्व निर्धारित तिथि क्या थी? तो याद रखोगे 82 का सही आंसर आपका ऑप्शन डी, 31 मई अठारह को रखी गई थी। और कहा भी जाता है कि अगर 31 मई अठारह को युद्ध होता तो विजय हो जाती। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 83, तात्या तोपे कब कब फांसी दी गई? तात्या तोपे सॉरी तात्या तोपे को फांसी कब दी गई? तो 83 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, 18 अप्रैल अठारह ईस्वी को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 84, झोकन बाग हत्याकांड कहाँ कहाँ हुआ? तो झोकन बाग तो झांसी में ही होगा ना। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 85, खेड़ा सत्याग्रह, चलिए एक मिनट, हाँ चलिए, खेड़ा सत्याग्रह कब हुआ था? तो 85 का सही आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा 1918। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 86, पुर्तगालियों ने गोवा पर गोवा में किस वर्ष अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया? तो अधिकार किया था 1510 में, याद रखोगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 87, लॉर्ड वेलेस्ली भारत के गवर्नर जनरल बनकर कब आए? लॉर्ड वेलेस्ली भारत के गवर्नर जनरल बनकर कब आए? तो 87 का सही आंसर फटाफट से कमेंट। 87 का सही आंसर, बहुत अच्छी तैयारी है, बहुत अच्छी तैयारी है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी, अट्ठारह मई, अट्ठारह मई सत्रह सौ अंठानवे को लॉर्ड वेलेस्ली भारत के गवर्नर जनरल बनकर आए थे। Next eighty eight number question, Gandhi ji की प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई थी? गांधी जी की प्रारंभिक शिक्षा आपका ऑप्शन है पोरबंदर में, गुजरात के पोरबंदर में उनका जन्म ही हुआ था। कृषि में तिनकठिया पद्धति कहाँ लागू हुई थी? तो बिहार में, बिहार में चंपारण में, बिहार के चंपारण में। कौन कौन से बच्चे यहाँ पर चंपारण से बिलोंग करते हैं? फटाफट से हाथ उठा दीजिए, <laughs> नहीं एक लाइक कर दीजिए, चंपारण वाले प्लीज लाइक कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 90, सेवर्स की संधि किसके बीच हुई थी? वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे आ जाएं, 10 क्वेश्चन से भी बचा हुआ है वो लोग भी कर लेंगे। सेवर्स की संधि सेवर्स की संधि किसके बीच हुई थी? तो 90 का सही आंसर ऑप्शन डी ब्रिटेन एवं तुर्की। नेक्स्ट है हमारा 91, साबरमती से दांडी की यात्रा गांधी जी ने कितने दिनों में की? तो 91 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी 24 दिनों में किया गया था साबरमती से दांडी की यात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 92, कितने गोलमेज सम्मेलन हुए? गोलमेज सम्मेलन क्या होता है जी? संवैधानिक सुधारों पर चर्चा करने के लिए गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया जाता था। तो तीन जो हुए थे वो गोलमेज सम्मेलन हुए थे, option B is the right answer. Next है 93, भारत को प्रांतीय भारत को प्रांतीय स्वा स्वा सॉरी भारत को प्रांतीय स्व स्वायत्तता हंड्रेड क्वेश्चन कराने, कराते कराते। चलिए, भारत को प्रांतीय स्वायत्तता किस अधिनियम से प्राप्त हुआ? स्वायत्तता। चलिए 93 का सही आंसर कमेंट करिए। Option D the right answer 1935 का अधिनियम जो था, उसी के अनुसार भारत को स्वायत्तता प्राप्त हुआ। डी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन 94 करो या मरो का नारा किसने दिया? करो या मरो का नारा किसने दिया? 94 का सही answer option D Mahatma Gandhi. करो या मरो, कर जाओ या मर जाओ, देश को आजाद कर दो। 95 है हमारा। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? चलिए, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? टन टन टन, बताइए सभी लोग। चलिए, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी बताइए सभी लोग। तो 95 का सही answer option C the right answer, Bangladesh के ढाका में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया भी था बहुत बार। हंसी आता है कि Bihar Board के पास क्वेश्चंस भी नहीं है, <laughs> जो क्वेश्चन एकदम सेम टू सेम ऑप्शंस भी छापता है, आप लोग देखिएगा same to same model paper में ऑप्शंस भी छापता है क्वेश्चन बैंक का। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो इसमें क्वेश्चन बैंक का ही है। भारतीय संविधान कब लागू किया गया? अब आप लोग रहिएगा आंसर शीट के एग्जामिनेशन हॉल के बाहर, आप लोग आंसर शीट के चक्कर में रहिएगा। डायरेक्ट आप लोग आराम से एग्जामिनेशन हॉल में जाइएगा, दिमाग को शांति करके बैठिएगा और आंसर देना शुरू कीजिएगा, फटाफट से सभी आंसर हो जाएंगे, डोंट माइंड। भारतीय संविधान कब लागू किया गया? हाँ, मार्क्स उठाना आपके सब्जेक्टिव के आधार पे है। सब्जेक्टिव कैसे लिखते हो आप, इसके, इसके ऊपर डिपेंड करता है। सब्जेक्टिव आपका मार्क्स को गेन करेगा। 96 है हमारा, भारतीय संविधान कब लागू किया? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, 26 जनवरी 1950 को, यानी option C the right answer. Next है हमारा क्वेश्चन 97, विक्टोरिया टर्मिनस किस शैली का, किस शैली की इमारत है साथियों? तो 97 का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा नौ गौथिक शैली। बहुत अच्छी तैयारी। अब मैं आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज भी ला रहा हूं, तो आज से ही टेस्ट सीरीज चालू हो जाएगा शाम 7 बजे। आप लोग टेस्ट सीरीज के लिए जरूर से जरूर जुड़िए हमारे चैनल Soft Study Akash Kumar पर, और चैनल पे नए होंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और 7 बजे से आप लोग टेस्ट देने जरूर से जरूर आइए चैनल पे, और पता चलेगा मैं रिजल्ट भी निकालूंगा उसके, उसके अगले, अ, मतलब अगले दिन ही रिजल्ट भी निकाल दूंगा और बताऊंगा कि इनका मतलब ज़्यादा आ रहा है, कौन टॉप कर रहे हैं हमारे चैनल के सबसे ज़्यादा टॉप और सबसे ज़्यादा सही करने वाले कौन है। तो प्लीज़ आप लोग शाम 7 बजे जुड़िएगा। 98 है, लॉटरी कमेटी का गठन कब किया गया? 98 का सही आंसर आपका ऑप्शन बी 1817 ईस्वी में लॉटरी कमेटी की गठन हुई थी। 99 है हमारा second last question of this video, Gurudev की उपाधि किसने दी?
गुरुदेव की उपाधि किसे दी गई थी? तो option C the right answer Rabindranath Tagore को। नेक्स्ट है हमारा question number hundred, question number hundred, question number सौ, last question of this video. Congress का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? तो याद रखिएगा कांग्रेस का विभाजन मैंने आपको बताया भी था किस किस अधिवेशन में हुआ था, 1907 में सूरत में। तो याद रखिएगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी हैं, जैसे यहाँ पे मॉडल सेट में दिखाए जाते हैं। देखिए जिसमें आपको 30 क्वेश्चंस पूछेगा, 30 में से आपको केवल 15 का ही जवाब देना होगा। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो मैं जल्द ही लेकर आ रहा हूँ और इसमें ये सभी क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। सभी क्वेश्चन जो है रिपीटेड क्वेश्चन है, देखा गया क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि आप लोगों के लिए हार्ड रहने वाला है। और देखिए थोड़ा सा और लॉन्ग बात कर लेते हैं, जो कितने लॉन्ग पूछे जाएंगे। दीर्घ में कितना है, दीर्घ में आपको है केवल चार प्रश्न का उत्तर देना है और इकतीस से अड़तीस यानी आठ क्वेश्चन, आठ में चार का जवाब देना है, यानी टोटल क्वेश्चन जो आपका है वन थर्टी एट पूछे जाएंगे शायद। हाँ थर्टी एट ना, कितना हो गया इधर, इधर कितना हो गया, इधर आठ हो गया और तीस हो गया, अड़तीस हो गया और प्लस सौ, तो वन थर्टी एट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको केवल उसका हाफ कर दीजिए, वन थर्टी एट का हाफ कर दीजिए अगर टू से, तो टू सिक्स या ट्वेल्व और नाइन, तो सिक्सटी नाइन क्वेश्चंस का आपको जवाब लिखना है। केवल कितने कितने टाइम्स में आपको कितना टाइम्स दिया जाएगा, बिल्कुल कितना, आपको केवल तीन घंटे दिए जाएंगे। तो आप लोग कीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। Objective Questions की वीडियो मैंने करा दिया आप लोगों के लिए। ये सेट Bihar Board द्वारा जारी किया गया था, मैंने सोचा कि आप लोगों को करा देना बहुत आवश्यक रहेगा ताकि आप लोगों की रिवाइज भी हो जाएगी। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। फनी वे में मैंने कराया, बिल्कुल लगा आप लोगों को ऐसा फील हुआ होगा कि जैसे घर पे पढ़ रहे हैं, कोई भैया मुझे पढ़ा रहे हैं, इस तरह से फील हुआ होगा। तो उम्मीद करता हूं कि समझ में आई होगा। अगर समझ में आई तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care all of you. और उसमें मिलेंगे पूरी सीरियसली के साथ, इस तरह से फनी वे में नहीं करेंगे, पूरे सीरियस के साथ हम लोग पढ़ेंगे। चलिए take care all of you.